प्रिजबूशन शरन सिंग ब्रिजबूशन शरन सिंग 16 फी लोग सभा के लिए UP के कैसर गंसे बिजेपी के सान साथ है ब्रिजबूशन सिंग मौझूदा वक्त में भारतिय कुष्टि संग के अध्यक्षवी है ब्रिजबूशन सिंग पांच बार लोगसभा के सदस्र चुने जा चुके हैं। साल 1990 में दसवी लोगसभा के लिए चुने गए। इस दोरान वो विज्ञान एवं प्रौद्धुग की रेल मंत्राले परामश दात्री जैसी समितियों के सदस्र है। दूसरी बार साल 1990 में फिर से तेरवी लोगसभा के लिए सांस्र चुने गए। इस दोरान भी वो क्रिह मंत्राले मानव संसात्मदिका समेठ कई समितियों के सदस्र है। मई 2014 में पांचवी बार सोलवी लोग सभा के लिए फिर से यूपी के कैसरगन सीट से सांसर चुने गए राजनीत के साथ साथ ब्रिजबूशन शरण सिंग को कुष्टी, गुरसवारी और दौड में खासी दिलचस्पी रही है साथी लेखन, गायन और साहित से ब्रिजबूशन शरण सिंग को खासा लगाव है ब्रिजबूशन शरण सिंग को खासा लगाव है ब्रिजबूशन इंडिया 24-7 पिम नरेंद्र मुदी से म मिले निर्देश के बाद, नूट बंदी के फाईदे, बीजेबी सांससत अपने संदिशत्र के लोगों को सबचाने निकलें इसे मिलिये यह हैं गुंडा के कैसरगन से बीजेबी के सांसत ब्रजबूशन सिंग सांसत साफ सधे सुर में नोटबंदी के फायदे बता कर जनता को साधने निकलें धूलनागाडों और जैकारों के बीच सांसत का हुसला बुलंद है हुसले से लबरेस सांसत ब्रजभुशन सींग इदर नोटबंदी के नफे नुकसान इलाके की जनता को बता रहे थे उदर भीड़ दे एक बुजर्ग किसान हाथ जोड़े सांसद के पास पहुँचा और सांसद महोदे को नोडबंदी के नफे नुकसान भरी महफिल में गिना दी जोड़े सांसद साहब को नोडबंदी से परिशानी की बिड़ा जेलरे किसान ने सीधा सा जवाब दिया सांसद के सामने ही नोडबंदी के दर्द का हिसाब दे दिया सांसद साहब सियासत के मज़े खिला रही है लहाज़ा किसान की पीड़ा को हंसी में उड़ा गए दुख के साथ खोशी पर जुमला किसान पर ही टिका गए बिजेपी सांसद ब्रजभोशन सिंग का सच से सामना हुआ था किसान का सवाल सीधा लेकिन बेहत गंभीर है किसान सरकार के नोडबंदी के फैसले से परिशान है सो उसी परिशानी को हिम्मद जुटा कर सांसद के सामने बयान कर दिया खेर सांसद का काफिला आगे बढ़ा लोगों के साथ नई जगे नई चौपाल लगी नोडबंदी के फैदों का पिटारा लेकर सांसद साहब नई गाउं में नई उम्मीदों के साथ पहुँचे यहां लोगों से सीधा समवाद किया नोडबंदी के फैदों का जनता को फिर से हिसाब दिया अभी तक मैंने अधबार में भी नहीं पड़ा है एक टाली पर छे कोईटल साथ कोईटली हो रही है एक गाउं से दूसरे गाउं सांसद का काफिला पहुचा नोडबंदी को लेकर हर जगे लोगों की अलग-अलग रायत कुछ सांसद के सामने नोडबंदी के फायदों में सूर से सूर मिलाते नजर आए तो कुछ घरेब किसान की तरह नोडबंदी से हो रही परिशानिया गिनाते मिले काम इस तरह से परभावित है कि जिसका कोई जवाब नहीं कभी किसी टैम ऐसा कभी मामला नहीं आया था जो आज कल हो रहा है हम लोग एक महीने से उपर हो गया दद्दस पंदरा पंदरा हाजार रुपए करजा हो गया और घर का खर्चा नहीं चल ला है नोडबंदी के वज़े से सारा ममला है हम लोग काम कर रहे हम लोग को पैसा नहीं मिल ला है सारे आजमी परेसान है इस दोरान सांसाथ बजभूशार सिंग से इंडिया 247 ने भी बात की सांसाथ ने क्या कहा ये भी सुनी है अपने चेतर में निकले हैं लोगों को नोट बंदी के फाइदे बताने के लिए आए उनसे जानते हैं कि उनके अन्भों कैसे रहे जैसे जब मैं निकला तो तीन चार पाँच बैंक मुझे मिले और कोई बैंक ऐसा नहीं था जहां बड़ी लाइन नहों कोई बैंक ऐसा नहीं था जहां बड़ी लाइन नहों एकाद बैंक में तो ताले बंद मिले बिना किसी भूमका के इस बिसे को छेड़ा है और आप जे समझे लिजे इतना जबरदस समर्थन है लोग तकलीफ आने के लिए इसलिए तयार हैं कि ये जो कुछ भी हुआ है ये हमारी भलाई के लिए हुआ है और आज का जो कारिकरम हम समझते हैं चार पांच कारिकरम में अदमी यहां तक गुंगा बहरा भी कहता अच्छा है तो अब देश के लिए फैसला अच्छा होगा यही मान करके इदर सांसत गाउं गाउं जाकर लोगों को नुडबंदी के फायदे गिना रहें उदर सांसत सहाब के संदिक शित्र में ऐसे कई लोग हैं जो मोदी सरकार के नुडबंदी के फैसले से खास से परिशान है कि थिट्का ठीट कर वह सो तो चविए प्रफैसा नहीं करने के लिए तोर अब को मजूरी कहा मिलेगा कि आँ कर दोतो कि दिखकर से हम लोग को मजूर कि वह जितकर से हम लोगों मतूर को मजूरी रहे कर महत इसके पास घर नहीं है उसको घर मिल लहा है जिसके पास घर नहीं है उसको घर नहीं मिल लहा है क्या करेंगे वो अपना फोसी में काट रहा है सांसत के पास नोडबंदी के फायदों का पिटा रहा है जो जिस भी गाउं शेहर में खोल रहा है खरी खरी सुना रहा है लेकिन एक सच ये भी है कि नोडबैंस से हो रही परिशानी को बताने की हिम्मत सांसत के सामने इसके सांज जैसे बिरले ही जुटा पा रहे हैं जो जु अबिकुस्टर पन्डे इंडिया 24-7 गुंडा झाल झाल